Hello cadets, jai hind to everyone. Once again you are most welcome in your channel ARMY BOYS GYAN SAGAR. आपको NCC में ये ज़रूर बताया गया होगा, अगर आप NCC का सी सर्टिफिकेट करते हो तो आपको रिटन एग्जाम नहीं देना होगा, आप direct ssb दे सकते हो। आज के वीडियो में हम लोग उसी के बारे में जानेंगे, वो है NCC special entry. इसी में आपको अगर आपके पास सी सर्टिफिकेट है तो आपको आप direct ssb दोगे। चलिए इसको डिटेल में समझते हैं क्या है NCC special entry, इसके वैकेंसी कब आते हैं, कितने बार आते हैं और कितने वैकेंसी रहते हैं। ओके, सो सबसे पहले आप यहाँ देख सकते हो इंडियन आर्मी, या मैंने क्यों लिखा हूँ इंडियन आर्मी, जो NCC special entry है इसको रिलीज करती है इंडियन आर्मी के द्वारा। इसको अगर आप क्लियर करते हो, इसमें अगर आप ssb क्लियर करते हो तो आपको लेफ्टिनेंट बनने का मौका मिलेगा इंडियन आर्मी में। उसी तरह AFCAT NCC special entry भी आता है जो एयरफोर्स के लिए होता है, जिसमें आप एयरफोर्स में फ्लाइंग ऑफिसर बन सकते हो। आप अभी तक अगर आपने AFCAT का फॉर्म नहीं अप्लाई किया तो आप हम इस वीडियो को जरूर देखें एंड अप्लाई कीजिए। उसमें भी जीरो फीस है। अगर आपके पास सी सर्टिफिकेट है तो आप AFCAT NCC special entry भी अप्लाई कर सकते हैं। चलिए हम लोग अब देखते हैं NCC special entry क्या है जो इंडियन आर्मी रिलीज करती है। इस सबसे पहले अगर देखें वैकेंसी, मेल और मेन और वुमेन दोनों भर सकते हैं। मेन के लिए 50 है, ओके, और वुमेन के लिए 5 वैकेंसी रहती है। टोटल 55 वैकेंसी हर साल आता है और साल में कितना बार आता है वो आगे जानते हैं। चलिए, एज आपका कितना होना चाहिए NCC special entry का अप्लाई करने के लिए? 19 से 25 साल के बीच आपका एज होना चाहिए। और क्वालिफिकेशन, पढ़ाई की बात करें तो आप एक ग्रेजुएट होने चाहिए, 50% आपका, अ, होना चाहिए कोई भी स्ट्रीम से, एनी स्ट्रीम से 50%। आप अगर फाइनल ईयर में हो तो भी आप अप्लाई कर सकते हो। ओके, इसके साथ साथ आपको और एक चीज़ ध्यान रखना है, आपका ग्रेजुएशन में 50% तो होना ही चाहिए, उसके साथ साथ minimum B grade in C certificate, इसको भी ध्यान से दीजिए। ये इस, ये गलती बहुत सारे कैडेट करते हैं। आपका NCC का सी सर्टिफिकेट में बी ग्रेड होना चाहिए। अगर आप NCC special entry का फॉर्म अप्लाई करना चाहते हो, आपका सी सर्टिफिकेट में बी ग्रेड होना चाहिए मिनिमम। ए ग्रेड है तो वेरी गुड, ओके, और 50% होना चाहिए ग्रेजुएशन में। I hope आपको क्वालिफिकेशन भी क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं नोटिफिकेशन कितना, अ, कौन सा मंथ में आता। जैसे कि NCC special entry 2 बार आता हर साल। पहला साल, पहला बार आएगा अप्रैल का मंथ में, ओके, और दूसरा आएगा अक्टूबर मंथ में। नोटिफिकेशन की बात कर रहा हूँ, ओके। अगर अप्रैल का मंथ में नोटिफिकेशन आता है, इसमें तो रिटर्न एग्जाम देना नहीं होता, direct ssb दोगे आप। अगर अप्रैल का मंथ में नोटिफिकेशन आया तो आप मई से जुलाई के बीच में आपका इंटरव्यू होगा, यानी कि ssb। अभी मेरे बहुत सारे ऐसे बडीज हैं जो NCC special entry form भरे थे, वो अभी ssb दे रहे हैं। Okay, and second October, October की बात करें, सेकंड जो नोटिफिकेशन है वो अक्टूबर में आता है। क्लियर है, कब आता है? अक्टूबर में। अब अक्टूबर में जो आएगा उसका ssb कब होता है? नवंबर से जनवरी के बीच में आपका ssb होता है। क्लियर है, इसमें तो रिटर्न एग्जाम नहीं है, डायरेक्ट आप ssb दोगे। सो जितने भी कैडेट्स इस साल सी सर्टिफिकेट अचीव किए with B grade, minimum B grade, वो रेडी हो जाइए। अक्टूबर मंथ में इसका नोटिफिकेशन आता है। ओके, अभी से आप तैयारी कर सकते हैं। और इसका जो ट्रेनिंग होता है वो है ota में, ota चेन्नई में, और कितने वीक्स का? 49 वीक्स का। एंड और एक चीज़ इंपॉर्टेंट है, बहुत लोग सोचोगे क्या सर ये परमानेंट कमीशन है? नहीं, ये एक शॉर्ट सर्विस कमीशन है। शॉर्ट सर्विस कमीशन है, यानी कि 10 से 14 साल के बीच में आपको जॉब करने का मौका मिलता है। ओके, सर्विस दोगे आप इंडियन आर्मी में। I hope आपको पूरा NCC special entry के बारे में समझ में आ गया होगा। ये इंडियन आर्मी के द्वारा रिलीज़ किया जाता है। और अगर आप एयर विंग, नेवी विंग से हो तो क्या आप इसमें अप्लाई कर सकते हो? आ, अगर यही डाउट है तो ज़रूर ध्यान से सुनिए। अगर आप एयरफोर्स और आर्मी विंग से हो तो आप इस फॉर्म को अप्लाई तो ज़रूर कर सकते हो, लेकिन आपका ssb भी होगा, आप ssb भी दे पाओगे। जब ssb के बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा उस समय यू मे बी रिजेक्टेड, अगर आप एयर विंग और नेवी विंग से हो, क्योंकि इसको इंडियन आर्मी है तो जो भी आर्मी विंग है उसको फर्स्ट प्रायोरिटी दिया जाएगा। आई आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। जितने भी आर्मी विंग के NCC कैडेट्स हैं वो इसको ज़रूर अप्लाई करें। ओके, और कोई भी डाउट्स है आप कमेंट में लिख सकते हैं। jai hind to everyone.